क्या एक बार फिर धरा शाही होने वाली थी इंडियन एकोनमी क्या बीते अर्थ शास्त्री पियम का अनर्थ शास्त्र देश को साल 2008 वाले हालाग की तरफ ले जा रहा था क्या पुरानी सरकार की नीतियों की वज़े से देश गर्थ में जाने वाला था ये है देश के जाने माने अर्थ शास्त्री अनिल बोकिल अनिल बोकिल का दावा है कि 8 नवंबर 2016 से पहले देश में भारी कैश बबल था जिसकी वज़े से 2008 के अमेरिका की तरहे भारत मंदी की बड़ी गिरफ्त में आने वाला था तो सवाल ये है कि आखिर कैसे हमारी अर्थ व्यवस्था बच गई कैसे देश की 125 करोण जनसंख्या को खबर भी नहीं लगी और हम बड़े खत्रे से निकल आए तो जवाब भी अनिल बोकिल ने ही दिया है जवाब है दी मॉनेटाईजेशन यानी नोट बंदी फिर सवाल कि कैसे तो इसके लिए चलिए पहले कैश बवल को सीधी भाषा में समझते हैं पीती सरकारों की तुष्टी करण की नीती की वज़े से देश में टैक्स केलेक्शन काफी कम था खजाने की कमी को पूरा करने के लिए सरकारे लगातार ही नए नोट छापती रही इन नए नोटों की वज़े से देश में कैश का अमबार लग गया यानि कैश बवल की स्थिती पैदा हो गई ज्यादा तर लेन देन कैश में ही होते रहे गैश लेन देन की वज़े से नकली करेंसी भी लगातार बढ़ती गई और भारतिये रुपया बरबाद होता रहा ऐसे में अगर सरकार नोट बंदी जैसा कड़ा फैसला ना लेती तो भारत मंदी के आगोश में चला जाता यानि एक अर्थ शास्त्री पीम ने देश की अर्थ व्यवस्था को जो मर्ज दिया उसका इलाज एक चाय बेचने वाले पीम ने कर दिया